अभी तक अपने प्रोजेक्ट को हम इतना कंप्लीट कर चुके हैं। लास्ट में हमने वीडियो में इतना बनाया था, ठीक है। अब इसके अंदर जो ये अभी स्टार्ट करते हैं, कुछ नया बनाते हैं, ठीक है, मॉडलिंग करते हैं। ये वाला जो ये ऊपर नाम लिखा हुआ है ये वाला बनाएंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले बताना चाहूँगा, अगर अभी तक किसी ने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो आप यूट्यूब चैनल पर जाके मेरे वहाँ से सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, ताकि आपको नए वीडियोज़ मेरे मिल सकें। दूसरी चीज़ है कि मैं लाइव आपको पेड कोर्स प्रोवाइड करता हूँ। अगर किसी को अगर लाइव कोर्स लेना है, ठीक है, जो कि मैं लाइव पढ़ाता हूँ, उसके लिए आपको नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पे आपको मैसेज करना पड़ेगा। दूसरी चीज़ है, मैंने अभी एक अपना vray का नया कोर्स लॉन्च किया है, ठीक है, जिसकी प्राइस टू थाउजेंड है। इसमें मैंने सारे मटेरियल बताए हुए हैं, ठीक है। तो आप जाके अगर कोई बाय करना चाहते हो तो आप मुझे व्हाट्सएप नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कीजिए। तो चलिए आगे देखते हैं। तो मैं इसमें फ्रंट में गया, ठीक है, और यहाँ से मैं एक रेक्टेंगल लूँगा। सिंपली मैंने यहाँ से एक रेक्टेंगल ले लिया और रेक्टेंगल को मैंने कन्वर्ट कर दूंगा मैं यहाँ से एडिटेबल स्प्लाइन के अंदर। देन मैं क्या करूँगा, जो इसके फर्स्ट वाला एक ये वाला कॉर्नर पकड़ के मैं इसे यहाँ से फिलेट कर दूंगा नीचे से, ठीक है, यहाँ से मैंने इसे फिलेट कर दूंगा। तो आप देखोगे कि जो हमें शेप चाहिए ये वाला, ये शेप मिल गया हमें, ठीक है। अब बात आती है, यहाँ से मैं इसे एक्सट्रूड मॉडिफायर देके इसे एक्सट्रूड कर दूंगा, ठीक है। आप देखोगे कि ये हमें जो शेप चाहिए था वो हमें मिल गया है, ठीक है। थिकनेस भी आप देखोगे टॉप व्यू में जाके अब मैं खाली क्या करूँगा, इसे सही लोकेशन पे रख दूंगा, जो कि अप्रोक्स में है, मिडल के आसपास है, ठीक है। इतना है ये, मैंने इतना कर दिया है, ठीक है। अब बात आती है कि भाई मैं इसे क्या करूँगा, ठीक है, इसे मैं आइसोलेट कर रहा हूँ ऑल्ट क्यू से, और ठीक है। अब मैं क्या करना है, मुझे ना यहाँ पे कट लगाना है ताकि ये मैं एक्सट्रूड कर सकूँ। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, इसे कन्वर्ट कर रहा हूँ एडिटेबल पॉली के अंदर। देन उसके बाद यहाँ से इसका जो एजिस सेलेक्ट करके यहाँ से, और इसे मैं कनेक्ट दूंगा। यहाँ से मैंने इसे कनेक्ट दिया, एक सिंगल कनेक्ट दे रहा हूँ, ठीक है, सिंगल कनेक्ट दे रहा हूँ। लोकेशन पे जहाँ पे आपको इसको रखना है, ठीक है, पहले मैं अभी जीरो कर रहा हूँ। एक आपको रखने के लिए सिंपली क्या करना है, इसे ड्रैग करोगे आप तो ये सिंपली ऐसे आ जाएगा, ठीक है। जिस लेंथ तक आपको रखनी है, यहाँ पे नीचे जो लेंथ रखनी है, ठीक है, मुझे इतनी इसकी थिकनेस देनी है बाद में, तो मैं अभी क्या कर रहा हूँ, इसे यहीं पे, ठीक है, ओके रख रहा हूँ। और यहाँ पे आप स्केल करोगे इसे, ठीक है, स्केल करने से ये स्ट्रेट हो जाता है। डब्लू प्रेस करके इसे सही लोकेशन पे रख दोगे जितनी मोटाई आपको चाहिए, ठीक है। हमने इसको जो हमें वो देना था, ठीक है, एज इसका था जो आ गया है हमें, एक पॉलीगन हमारा तैयार हो गया। अभी मैं इसे एक्सट्रूड कर सकता हूँ। तो उसके लिए क्या करूँगा, सिंपली, ठीक है, इसकी सही जगह पे जाऊँगा, ठीक है, यहाँ पॉलीगन सेलेक्ट करूँगा और नीचे से यहाँ से एक्सट्रूड दे दूंगा, ठीक है। अब देना कितना है, बिल्कुल आप ये बिल्कुल टच है तो पूरा यहाँ तक आपको इसे एक्सट्रूड देना पड़ेगा। तो मैं इसे पूरा यहाँ तक टच कर देता हूँ, ठीक है। मैंने पूरा कंप्लीट इसे एक्सट्रूड दे दिया है, ठीक है। और ये जो हमें बनाना था शेप हमारा बन चुका है। और मैं इसे अब क्या कर रहा हूँ, एम प्रेस करके सेम मटेरियल इसे दे दे रहा हूँ, ठीक है।
आप देख सकते हो ये हमारे ये बन के रेडी हो गया, लेकिन इसे हल्का सा ऊपर रहेगा, टच कर देते हैं पूरा, ठीक है। आप देखोगे ये हमारा बन चुका है। कंट्रोल एस प्रेस करेंगे, ठीक है, जो हमें बनाना था ये बन चुका है। हल्का सा ये ऊपर नीचे आपको करना है तो आप सेट कर सकते हो, ठीक है। कंट्रोल जेड कर दिया मैंने, अंडू कर दिया, इतना बन चुका है। अब बात आती है कि ये कि ये बॉक्स बनाना है, ठीक है। बॉक्स बनाने के लिए सिंपली मैं एक बॉक्स ले रहा हूँ और उसके अंदर क्या करेंगे यहाँ पे, ठीक है, देखते हैं अभी क्या करना है। मैं इसके लिए पहले बॉक्स लिया, ठीक है, फ्रंट व्यू में गया मैं, ठीक है। ये आप देखेंगे मुझे इसकी ना ये थोड़ा सा और इसे आगे तक करना है, ठीक है, क्योंकि मुझे बॉक्स का जो है, ठीक है, ये मेरे को हल्का सा और आगे तक जाएगा यहाँ तक, ठीक है। अब मुझे बॉक्स बनाना है तो मैं सिंपली एक यहाँ से बॉक्स ले रहा हूँ, ठीक है, और यहाँ पे बॉक्स बना देते, कितना चौड़ा चाहिए ये अप्रोक्स, ठीक है, चौड़ाई इतनी है, थिकनेस इसकी देख लेते हैं अभी, आर पार है, ठीक है। थिकनेस खाली इतनी रखेंगे जितने इसकी टॉप व्यू में गया है, टॉप व्यू में गया है, ठीक है। थिकनेस एफ थ्री प्रेस किया, जितनी ये थिकनेस है ना मैं खाली इतनी रखूँगा कि इसी के नीचे नीचे आ जाए ये, ठीक है। तो मैं इसको यहाँ पे ड्रैग करके लेके आया, तो आप देखोगे हल्का सा ये ज़्यादा हो रहा है कि कम हो रहा है, बराबर इसके मैंने रख दिया है, ठीक है। यहाँ से मैं इसकी थिकनेस कम ज़्यादा कर सकता हूँ, ठीक है। अगर मुझे ये बढ़ाना है चौड़ाई, जो कि बढ़ेगी इसकी, ठीक है, हल्की से मैंने यहाँ तक चौड़ाई बढ़ा दी इसकी, ठीक है। और इसकी अगर बात करें इसकी, ये कम कर दिया है, ठीक है। फ्रंट व्यू में गया मैं, ठीक है। इसकी अगर हाइट की बात करें, हाइट हल्की सी मैंने इसे ऊपर कर दूंगा, ठीक है। एफ थ्री प्रेस करेंगे, ठीक है, हल्का से इसे ऊपर कर देंगे। आप देखोगे कि ये हमारे बॉक्स बन तो गया है, लेकिन हमें इसमें तीन ये एम्प्टी स्पेस दिखाना है। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, राइट क्लिक करके कन्वर्ट टू एडिटेबल पॉली, ठीक है, यहाँ पे जाऊँगा, ठीक है, सिंपली ये क्लिक किया, ठीक है। यहाँ पे आप देखोगे एक क्लिक, दो क्लिक, ठीक है, थ्री क्लिक, फोर्थ क्लिक, हमें ये एम्प्टी स्पेस बनानी है। तो कैसे बनाएंगे वो मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। मेरे को खाली सिलेक्ट करना है, ये पॉलीगन सेलेक्ट किया, ठीक है। इसे मैंने यहाँ से आप देखेंगे कि मैं इसे दूंगा हल्का सा इंसेट, ठीक है, एक वैल्यू हल्की सी रखेंगे इतनी की, ठीक है। या एक काम करते हैं, ठीक है, कंट्रोल जेड किया मैंने, ठीक है, यहीं पे गया मैं, ठीक है, और इस पे यहाँ पे एक छोटे छोटे से और इसे मैंने यहाँ से ठीक है, दे दिया। अब बात आती है पॉलीगन की। मैंने पॉलीगन सेलेक्ट किए, एक एक करके करेंगे। ये सेलेक्ट किया, ये वाला सेलेक्ट किया और यहाँ से मैंने ब्रिज कर देंगे। ये सेलेक्ट किया, ये सेलेक्ट किया और मैं इसे ब्रिज कर दूंगा। ये सेलेक्ट किया और यहाँ से ये सेलेक्ट किया और मैं यहाँ से इसे ब्रिज कर दूंगा। कंट्रोल एस प्रेस करूंगा, फ्रंट व्यू से जाके देखूंगा कि कैसा आपको ये बन गया है। ठीक है, ये बॉक्स चाहिए थे हमें इतने। अगर कम ज़्यादा लग रहा है कि ऊपर का एरिया कम ज़्यादा है तो आप यहाँ वर्टेक्स सेलेक्ट करके कोई भी ऊपर नीचे ऐसे कर सकते हो। ठीक है, तरीका यही है इसमें स्पेस बनाने का। या दूसरा तरीका ये है प्रो बुलियन करने का। ठीक है, तो वो चीज़ आप कर सकते हो। अगर प्रो बुलियन करना सीखना है तो मेरी आप बेसिक जो है इसी के अंदर जाएंगे आप प्लेलिस्ट के अंदर, वहाँ पे आपको प्रो बुलियन करना मिल जाएगा। ठीक है, मैंने स्टार्टिंग की जो वीडियोस बनाई थी उसमें बिल्कुल बेसिक से बताया हुआ, वहाँ पे आपको जाके मॉडलिंग के अंदर जाके आप प्रो बुलियन करना सीख सकते हो। ठीक है, तो इस वीडियो में इतना ही, बाकी नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।